दोस्तों आज करेंगे सोनी के A7R IV का IMAGE QUALITY TEST। देखते हैं इससे हमें फ़ोटोज़ कैसे मिलते हैं। ऑलमोस्ट इस कैमरा को आके अब दो से ढाई साल हो चुके हैं। कैसा रहा मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ में, क्या है इसके प्रोज एंड कॉन्स, किन लोगों के लिए कैमरा रहेगा अच्छा, और अल्टीमेटली इसका जो आउटपुट है वो कैसा निकल के आता है। तो ये सब देखने के लिए दोस्तों इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. दोस्तों Sony A7R IV में मुझे इंटरेस्ट इसलिए आया क्योंकि यहाँ मुझे मिल रहे हैं 61 मेगापिक्सल, जो कि काफ़ी एक हाईएस्ट रेजोल्यूशन है इस कैटेगरी के अंदर। तो being a fashion photographer, being a commercial photographer, ये एक तरह की मुझे बहुत सारी फ्रीडम देता है, क्योंकि कई बार मैं ई कॉमर्स का काम करता हूँ जहाँ मुझे इमेज को क्रॉप करना होता है, या कई बार इमेजेस को हमको थोड़ा प्रिंट करके बड़ा बनाना पड़ता है, तो वहाँ पर 61 मेगापिक्सल जो है वो बहुत ही हेल्प करते हैं। जो क्वालिटी लॉस है वो बिल्कुल नहीं होता। दूसरा एडवांटेज ये होता है इसके अंदर कि भाई अगर मैं छोटे-छोटे स्मॉल प्रोडक्ट्स को शूट कर रहा हूँ तो मैं आसानी से क्रॉपिंग कर पाता हूँ। थोड़ा सा दूर से भी मैं अगर मैंने पिक्चर लिया है तो अगर मैं अपने मैक्रो शॉट्स को भी क्रॉप करके थोड़ा सा बड़ा दिखाना चाहूँगा तो वहाँ भी कितना भी मैं क्रॉपिंग करूँगा एटलीस्ट मुझे 20 से 30 मेगापिक्सल तो मिल ही जाएंगे। तो ये कुछ एडवांटेजेस लगे जिस वजह से मुझे इस कैमरा के अंदर जो है थोड़ी दिलचस्पी आई। तो दोस्तों आपने देखा मैंने कैसे Sony A7R IV से डॉग की कुछ पिक्चर्स ली। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि थोड़ा डॉग मुझसे दूर था, चूँकि मैं 61 मेगापिक्सल पे शूट कर रहा था तो मुझे कोई टेंशन ही नहीं हुई। बाद में मैंने इमेज को आराम से क्रॉप कर लिया और तो भी आप देख रहे हैं क्रॉप करने के बाद इमेज यहाँ पर आपको इतनी अच्छी दिखाई दे रही है, यानी कि कितनी अच्छी डिटेलिंग के साथ में फ़ोटोज़ आए हैं। तो सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी दोस्तों इसकी जो इमेज क्वालिटी है वो सुपर्ब है दोस्तों। जो डिटेल्स हैं वो बहुत ही अच्छे से निकल के आई हैं। और आप देख रहे हैं मैंने जो शॉट लिया था वो पूरा एनिमल आई के ऊपर, यानी कि एनिमल आई यहाँ पर एक्टिवेट किया था ताकि अच्छे से मैं उसे फोकस में ले पाऊँ। तो यहाँ पर I am very much satisfied with the image quality. आज जो सेटिंग्स है वो मैंने डिफॉल्ट पे रखा है, रॉ पे मैंने शूट किया है, वाइट बैलेंस मैंने ऑटो पे रखा है। एक चीज़ जो मुझे थोड़ी सी अनकंफर्टेबल लगी दोस्तों वो इसकी ग्रिप। अब वैसे तो मैं 85 एम का लेंस यूज़ कर रहा हूँ तो मैं, मेरा हाथ भी इतना बड़ा नहीं है तो मैं आसानी से इसे पकड़ पाया, बट जब मैं होल्ड कर रहा था तो थोड़ा सा लग रहा था अगर ग्रिप थोड़ी सी बड़ी होती या मुझे थोड़ी सी स्पेस मिलती तो मैं और अच्छे से इसे होल्ड कर पाता। तो ये मुझे थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट इसके अंदर लगा। अदरवाइज़ फैंटेस्टिक अर्गोनॉमिक्स जो है इसकी बहुत ही अच्छी लगी। अगर आप देख रहे हैं पीछे से इसका जो डिज़ाइन है वो बहुत ही खूबसूरती से इस कैमरा को डिज़ाइन किया है। बटन्स जो हैं बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड है और आपको पता चल जाता है आप कैमरा खरीदोगे भैया कौन सा बटन कहाँ पर है, और इजीली आप एक अपने जैसे आपने पकड़ा हुआ है तो आप अपने थंब से या आपको थोड़ा सा पाम को हल्का सा पुश करना है and you can access to all the buttons. ऊपर के डायल्स आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे तीन डायल्स चार हैं, ये तीन डायल्स हैं, ये भी बहुत अच्छे से प्लेस किए हैं। कमांड बटन्स हैं वो बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे इसके अंदर। ओवरऑल बात करें डिज़ाइन की, साइज़ की, अर्गोनॉमिक्स, तो इसका बहुत ही फैंटास्टिक। तो चलिए एक थोड़ा सा मैक्रो शॉट लेते हैं, क्योंकि 61 मेगापिक्सल है तो कोई टेंशन ही नहीं है। ये लीजिए एक पिक्चर मैंने ली यहाँ पे, एक और ले लेता हूँ मैं। तो इसको थोड़ा सा एनलार्ज करेंगे, देखेंगे डिटेल्स हमें कैसी मिलती है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दोस्तों की डिटेल्स जो है ये आप देख पा रहे हो काफ़ी अच्छी डिटेल मिली है। और जूम इन करने पर भी अगर आप देखोगे तो हमें पिक्चर जो है बहुत ही अच्छी डिटेलिंग के साथ में शार्प इमेज मिल रही है। तो ये एक एडवांटेज होता है जब आप एक 61 मेगापिक्सल के ऊपर शूट कर रहे हैं। तो मान लीजिए इसकी जगह कोई छोटा प्रोडक्ट होता, ज्वेलरी होती, कुछ होता, तो उसे आप आसानी से क्रॉप करके बड़ा दिखा सकते थे without losing the quality of image. चलिए लेते हैं अब कुछ पोर्ट्रेट्स और वहाँ देखते हैं हमें पिक्चर्स की कलर साइंस कैसी मिलती है और IMAGE QUALITY कैसे निकल के आती है पोर्ट्रेट में। तो यहाँ पर मैंने देखिए आई पे जो है एकदम बहुत अच्छे से इसने फोकस लिया है ऑटोमेटिक। चलिए लेता हूँ पिक्चर में एक, very nice. I take one more picture, one more picture, थोड़ा सा और क्लोजअप में जाता हूँ, हेडशॉट लेते हैं एक, एक पिक्चर और लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो पिक्चर्स के अंदर मुझे अच्छी चीज़ लगी, इसकी जो कलर साइंस की अगर हम बात करें, देखिए सो कलर साइंस जो है इसकी बहुत अच्छी तो नहीं बोलूँगा, बहुत ख़राब नहीं है, थोड़ा सा लिटिल बिट आपको ट्वीक करना पड़ेगा इमेजेस के अंदर सही कलर्स को अचीव करने के लिए, बट नॉट बैड, क्योंकि मैंने अभी ऑटो वाइट बैलेंस पे रखा है। अगर आप ग्रे कार्ड से रीडिंग लेंगे या आप अपना कलर टेम्परेचर अलग से सेट करेंगे according to the light condition, तो you might get better colours, but as of now colours मुझे बहुत अच्छे नहीं लगे, बहुत बुरे नहीं हैं, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करके you can achieve great colours, so that is not the problem अगर आप रॉ पे शूट कर रहे हैं। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर ऑटो फोकस की, तो बहुत ही क्विक ऑटो फोकस है जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, यानी कि सेकंड्स के अंदर पिक्चर आपका फोकस जो है लॉक होता है। आई फोकस ट्रैकिंग बहुत ही कमाल की है, तो आपकी जो पिक्चर्स हैं वो बहुत ही टैक शार्प मिलने वाली है अगर आप इस कैमरा को यूज़ करते हैं तो। दोस्तों चलिए लेते हैं मिहिर के कुछ हम हेडशॉट्स और यहाँ पर देखते हैं इसका लो लाइट परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है। Are you ready Mihir? तो मिहिर के कुछ हेडशॉट लेता हूँ मैं यहाँ पे, और फोकस जैसे मैंने बताया आपको आई फोकस ट्रैकिंग जो है, auto focus tracking is fantastic. एक झटके में जो है मैं मिल गया। एक पोर्ट्रेट लेता हूँ मैं इनका, एक पिक्चर ले लिया। एक अंकित, आपका भी दो पिक्चर्स लेते हैं एक बार, कम ओवर here. कुछ अंकित के पिक्चर्स लेते हैं। Ankit, you can, you can sit here Ankit. हाँ आप इस पर बैठ जाओ आराम से, आराम से, यस हाँ बस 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 आराम से। तो अंकित के कुछ पिक्चर्स लेते हैं यहाँ पे, वन मोर, एक पोर्ट्रेट लेते हैं अंकित का।
तो दोस्तों आपने देखा अभी हमने अंकित और मीर का पिक्चर लिया और यहाँ पर जो है पिक्चर्स हमें अच्छे मिले हैं। लो लाइट में कुछ चीज़ मैंने नोट की वही था कि फोकस इसका आप कभी अच्छा से लॉक हो रहा था, कभी नहीं हो रहा था। थोड़ा सा लो लाइट के अंदर जो है स्ट्रगल किया फोकस ने। सो लो लाइट परफॉर्मेंस अगर ऑटो फोकस की बात करें तो थोड़ा बहुत स्ट्रगल मैंने नोटिस किया है। नॉट बैड, लेकिन बहुत क्विक भी नहीं है लो लाइट के अंदर। सो, ये एक माइनस पॉइंट बोल सकते हैं कि यार लो लाइट अगर आप photography कर रहे हो तो ये कैमरा थोड़ा सा जो है स्लाइटली डाइसी हो जाता है उस टाइम पे। बट अब बात करें दोस्तों ये कैमरा है किसके लिए, तो मेरे हिसाब से ये कैमरा है प्रो लेवल photographer, स्पेशली जो लोग फैशन photography का काम करते हैं, प्रोडक्ट photography का काम करते हैं, पोर्ट्रेट photography लेते हैं, और जहाँ पर अगर उनको प्रिंट्स को बड़ा भी बनाना है, प्रिंट भी करना है अपनी इमेजेस को, और क्रॉपिंग बहुत सारी करनी है, तो उन लोगों के लिए ये जो है सोनी का ए सेवन आर फोर बहुत ही अच्छा रहेगा। अब बात करें किन लोगों के लिए ठीक नहीं है, बिल्कुल भी आप पैसा मत डालिए। अगर आप स्पोर्ट्स photography करते हैं या एक्शन photography करते हैं तो वहाँ पर ये कैमरा बिल्कुल भी उन लोगों के लिए नहीं है, क्योंकि आप करने को आप कर सकते हो बट अगेन 61 मेगापिक्सल्स है, कितना भी अच्छा कार्ड आप यूज़ करोगे तो उसको थोड़ा सा राइटिंग स्पीड जो है वो कमी रहती है। बट अगेन मेरा जो रिव्यू रहेगा इसके बारे में वो ये रहेगा कि इमेज क्वालिटी इसकी सुपर्ब है, डिटेलिंग बहुत ही अच्छी मिलती है, प्रोफेशनल वर्क करते हैं, बहुत ही बढ़िया कैमरा है। माइनस पॉइंट एक और है, इसके अंदर वीडियो के लिए भी ये कैमरा नहीं है मेरे हिसाब से। अगर आपको इमरजेंसी में या आपको कभी-कभी वीडियोस लेने हैं आप इस पर ले सकते हो, बट इसके अंदर ना तो फिफ्टी पी है ना सिक्सटी पी है, तो उस पर आप वीडियोस में शूट नहीं कर पाओगे। आ, उसके अंदर अगर आपको वैसे तो ए पी एस सी का thirty five M M super zoom आपको मिल जाता है इसके अंदर अगर आप वीडियो लेना चाहते हैं, but this is not meant for videography basically. कभी कभी ले सकते हैं, कुछ आपको अपने इंस्टा इंस्टाग्राम के लिए टाइम पास वीडियोस बनाने हैं, but not for pro work. तो अगर आप एक फैशन photographer हैं, अगर आप एक प्रोफेशनल photography में आप चाह रहे हैं कि भाई आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी चाहिए, काफ़ी डिटेलिंग चाहिए, तो ये कैमरा दोस्तों उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है। वेदर सीलिंग पहले वाले कैमरा से काफ़ी अच्छी है। अब 2022 के अंदर ये कैमरा रेलेवेंट है या नहीं, तो उसका जवाब मैं इतना ही देना चाहूँगा कि यार जैसा कि मैंने कहा कि आपका अगर काम इस तरह का है जहाँ पर आपको वाकई 61 मेगापिक्सल की ज़रूरत है तो, तो आप इस कैमरा को लीजिए। अदरवाइज़ अभी सोनी का ए सेवन फोर आया है, थर्टी थ्री मेगा पिक्सल्स है, मोर देन इनफ, और प्राइस भी इससे काफ़ी कम है। और सोनी ए सेवन फोर के अंदर आप फोटोज़ और वीडियोज़ दोनों शूट कर पाओगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं दोस्तों, लेकिन 61 मेगापिक्सल होने के नाते बीइंग अ फैशन photographer मैं एक बात बोल सकता हूँ कि एक ज़माने में हम लोग जो है 50-60 मेगापिक्सल्स के लिए जो है phase one Hasselblad camera use किया करते थे, बट अब इस फॉर्मेट के अंदर भी जो आपको 61 मेगापिक्सल्स मिल रहे हैं, तो भाई बहुत ही एक डिटेलिंग का जो काम करते हैं जो लोग कमर्शियल वर्क करते हैं, एडवर्टाइजिंग photography करते हैं, तो उनके लिए भैया ये जो कैमरा है बहुत ही कमाल का, बहुत ही अच्छा कैमरा रहेगा।
उम्मीद है आज की IMAGE QUALITY TEST आपको इसकी परफॉर्मेंस कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट्स का रहेगा मुझे इंतज़ार। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से इसे कर दो लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को दो जल्दी सब्सक्राइब, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.